नमस्कार, मेरा नाम है Shalini and you are watching me on online platform of Target with Alok. आज हम बात करेंगे elon musk की कंपनी SpaceX एंड tesla के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे SpaceX के बारे में, क्योंकि हाल में ही उसने अपने नाम एक वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज किया है। एक ही रॉकेट से एक सौ तिरालीस सैटेलाइट भेजकर SpaceX ने ये रिकॉर्ड, वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम कर लिया है। आपको बता दें 2017 में ये वर्ल्ड रिकॉर्ड भारत के नाम था। भारत ने एक ही रॉकेट से 104 सैटेलाइट भेजकर सबसे अधिक सैटेलाइट भेजने का जो वर्ल्ड रिकॉर्ड था वो अपने नाम दर्ज किया था, जो कि अब elon musk की कंपनी SpaceX के नाम हो गया है। आगे की जानकारी के लिए देखते हैं जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है। ये वही जानकारी है जो मैंने आपको दी। elon musk की कंपनी SpaceX ने एक ही रॉकेट से एक, से एक सौ तिरालीस सैटेलाइट अंतरिक्ष में भेजकर एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज किया है। 2017 में भारत ने एक ही सैटेल-, एक ही रॉकेट से 104 सैटेलाइट भेजकर ये वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नाम किया था। आगे आप नोट डाउन कर लें, कहीं, कहीं भी आपसे जीके या जीएस के तहत पूछा जाता है, क्योंकि elon musk भारत में अब एक चर्चित नाम हो चुका है। क्यों, आगे आपको बताएंगे। इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। फैल्कन एक सौ तिरालीस सैटेलाइट को जो लॉ-, जिस रॉकेट ने लॉन्च किया है उसका नाम है फैल्कन 9। मतलब फैल्कन 9 नाम के रॉकेट ने एक सौ तिरालीस सैटेलाइट को अंतरिक्ष में भेजकर जो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। अब आपसे बात करते हैं कि ये जो फैल्कन 9 रॉकेट है इसको कहाँ लॉन्च किया गया है। फ्लोरिडा यानी कि अमेरिका का एक स्टेट है, वहां पे केप केनवेरल से भारतीय समय अनुसार अगर इसका समय देखेंगे तो आठ बजकर इकतीस मिनट पर ये Rocketlaunch किया गया था। ये जो टाइम है आठ बजकर इकतीस मिनट भारतीय समय अनुसार। जगह कौन सी थी? फ्लोरिडा स्टेट जो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के केप कनवेरल से। ये आप चाहे नोट डाउन कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, जो भी आपके लिए सूटेबल हो वो कर लें। अभी क्या है आपको बताते हैं कि elon musk की जो कंपनी है वो satellite launch करने के लिए 10 लाख डॉलर लेती है। जो elon musk की कंपनी SpaceX है वो काम यही करती है, सभी सभी देशों को जिनको भी Rocketlaunch कराना होता है वो उनसे कांटेक्ट करते हैं और फिर वो Rocketlaunch करने का जो काम है वो किफ़ायती दरों पे करती है। मतलब जैसे अगर आप देश, अपने देश की कोई एजेंसी है जो ये काम कर रही है तो वो कंपैरेटिवली ज़्यादा पैसे लेती है, वो सेम काम करने के जो है elon musk कम पैसे लेता है। ये जो तरीका अपना के वो दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन गया है। आगे बात करते हैं आपसे फैल्कन 9, ये पिक्चर मैंने ले ली है क्योंकि फैल्कन 9 नाम की रॉकेट से ही जो है एक सौ तिरालीस सैटेलाइट भेजने का काम SpaceX ने किया है। अगर आप विजुअल देखेंगे तो आपको ज़्यादा चांसेस है याद रखने का। फ्लोरिडा ये शहर है अमेरिका का जहाँ से ये Rocketlaunch की गई है।
आगे elon musk जिनके बारे में हम बात कर रहे थे, he is the handsome man who is behind this world record. Elon Musk के बारे में एक खास बातचीत कर लेते हैं। elon musk एक ऐसा, अ, शख्स है, एक ऐसा व्यक्तित्व का मालिक है जो हमेशा ही कुछ नया करने के बारे में सोचता रहता है। मतलब जैसे एक होता है ना पगडंडी पे चलने वाला इंसान, वैसा इंसान नहीं है जो हमेशा कुछ नया करने के बारे में सोचता रहता है। तीस वर्ष की उम्र में जब हम ये सोचते रहते हैं सीता से शादी करें या सनोरीटा से करें, उस, अ, एज टाइम में elon musk ने क्या किया, elon musk जो है, जो कि साउथ अफ्रीका में जन्मा हुआ था, वो रूस पहुँच गया। क्यों? रॉकेट लेने के लिए। उसका सपना था कि वो रॉकेट लेकर, रॉकेट में चूहे लेकर, चूहे डालकर उनको मंगल ग्रह भेजेगा। I mean wow, <laughs> बिल्कुल मेरे जैसा सोचता है। मेरा बस चले तो रॉकेट में चूहों को, कॉकरोच को, मक्खी मच्छर सब कुछ डाल के ना मैं मर्क्यूरी में भेज दूँ, सन के एकदम पास, भस्म खत्म खल्लास। और फिर मंगल ग्रह भेजेगा। लेकिन रूस ने उनको रॉकेट देने से मना कर दिया कि भैया हम आपको रॉकेट नहीं देंगे। फिर elon musk ने क्या किया, एक अपनी नई कंपनी शुरू की जिसका नाम क्या रखा, SpaceX। तो कभी भी कोई आपको किसी काम के लिए मना करे तो कहीं ना कहीं आपको एक नई दिशा भी देता है। ये मैं आपको बता चुकी हूँ, ये बात भी मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि जो आज के समय में elon musk की कंपनी का जो, अ, एजेंडा है वो यही है, बेस जो है वो यही है कि वो अंतरिक्ष में रॉकेट भेजने के लिए कंपैरेटिवली कम पैसे लेते हैं, किफ़ायती दरों पे रॉकेट भेजने का काम करते हैं। और इसी काम के चलते हुए elon musk जो है, अगर आप, अ, ब्लूमबर्ग इंडेक्स के बा-, के लिए मैं आपके लिए अंडरलाइन कर दे रही हूँ ये, क्योंकि ये आपके जीएस और जी के पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है। तो ब्लूमबर्ग इंडेक्स के मुताबिक elon musk दो हज़ार बीस में सबसे अमीर व्यक्ति हैं और उनकी संपत्ति का जो आकलन किया गया है वो दो सौ दो बिलियन डॉलर के करीब किया गया है। तो ये आप नोट डाउन कर लें, स्क्रीनशॉट ले लें, जैसा आपको सूटेबल लगे कर लें। आगे बात करेंगे हम, ये मैंने एक चार्ट, अ, जो है लिया था आपके लिए, जिसमें दो हज़ार बीस में ब्लूमबर्ग इंडेक्स के मुताबिक elon musk सबसे अमीर आदमी है इस पूरी दुनिया के। मतलब यहाँ बीस हजार मिलने मुश्किल है, दे-, दो ही आदमी बात देख रहे हैं दो सौ दो बिलियन डॉलर, करता क्या होगा पैसे का, पता नहीं क्या। भगवान ही मालिक है यहाँ पर, भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है। मस्क के इलेक्ट्रॉनिक कार की कंपनी है। अब भारत में मस्क के बारे में चर्चा क्यों हो रही है? क्योंकि अपने काम जो है वो अमेरिका के फ्लोरिडा, अ, स्टेट से कर रहा है, तो हम भारत में इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि अभी हाल में ही सुना होगा आपने Tesla नाम की कंपनी के बारे में, जिसने हाल में ही भारत में बेंगलुरु शहर में दस्तक दी है। कैसे? क्योंकि बेंगलुरु में Tesla India Motors and Energy Private Limited के नाम से जो है क्या है? Tesla, मतलब इस कंपनी का नाम क्या है? India Motors and Energy Private Limited नाम से रजिस्ट्रेशन कराकर अब भारत में कार बाजार में अपनी शुरुआत करेगा। कार बाजार कारोबार, कार की मैन्युफैक्चरिंग भी करेगा और उसको सेल करने का, का भी काम जो है वो Tesla करेगी। लास्ट में ये बस Tesla शोरूम की एक जो है आपको बता दें लास्ट में कि इलेक्ट्रिक कारों की का जो है वो कारोबार Tesla कंपनी करेगी। ये पिक्चर हमने ले ली थी, Tesla कंपनी की ही शोरूम की है। बस इमेज अच्छी लगती है ना चीज़ें जो क्या होती हैं, विजुअल जब होती हैं चीज़ें तो आपको अच्छे से याद होती हैं। आज हमने बात किया elon musk के बारे में, आगे जो है ऐसे ही खास व्यक्ति के बारे में जिसकी खास चर्चा होगी हम लेकर आपके सामने ज़रूर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए bye bye and take care.